हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार and welcome to Komal Nahta official. इससे पहले वाले वीडियो में हमने बातें की थी 2019 के hits, super hits, blockbusters and successful फिल्मों की, एंड साथ में ये कहा था कि 2020 में उसकी जगह Bollywood को क्या देखने को मिला। खैर, वो पहले 6 महीने की बातें थी, अब जुलाई से दिसंबर की बातें इस वीडियो में। जुलाई 2019 में रिलीज हुई थी सुपर 30 और 2020 में सुपर 30 नहीं सुपर 34 यानी टॉप 34 प्रोड्यूसर्स ने एक पिटिशन डाला दिल्ली हाईकोर्ट में against the media coverage of the Sushant Singh Rajput case by those television channels. उन टेलीविजन चैनल्स ने Bollywood की बहुत निंदा की, Bollywood को गटर, Bollywood को प्रोस्टिट्यूशन डेन, Bollywood को ड्रग्स का अड्डा ये कहकर पुकारा, ये कहकर बुलाया, और इसलिए top 34 producers and 4 trade associations ने ये केस दर्ज किया है दिल्ली हाईकोर्ट में। अगस्त 2019 में आई थी मिशन मंगल और 2020 में यूं मानो कुछ टेलीविजन चैनल्स का मिशन ही हो गया ये बताना, ये साबित करना कि Bollywood सबसे घटिया जगह है। लेकिन धीरे-धीरे पब्लिक को समझ में आ गई कि Bollywood में सब कुशल मंगल है जब उन चैनल्स की कोई बात प्रूव नहीं हो पाई। सितंबर 2019 में दो सक्सेसफुल फिल्में रिलीज हुई थी, dreamgirl और छिछोरे। 2020 में क्या हुआ, छिछोरे के हीरो sushant singh rajput की dream girl friend rhea chakravorhy को जेल जाना पड़ा उसी केस के इन्वेस्टिगेशन के दौरान। एंड ऐसा भयानक ड्रीम तो किसी गर्लफ्रेंड ने नहीं देखा होगा। साथ में हम ये भी कहेंगे कि कुछ छिछोरे मीडिया पर्सन्स ने rhea chakravorhy पर बहुत ही गलत और बहुत ही घटिया इल्जाम भी लगाए। अक्टूबर 2019 में आई उस महीने की एंड उस साल की सबसे बड़ी हिंदी ब्लॉकबस्टर, और वो थी war. war के अलावा housefull4 भी अक्टूबर 2019 में रिलीज हुई। वेल, जैसा हमने पहले भी बताया, the only war Bollywood was bothered about in 2020 was the war against corona virus. सिर्फ इस war पर Bollywood की निगाहें टिकी थी, क्योंकि जब तक कोरोना वायरस वाइप आउट नहीं हो जाता है तब तक Bollywood को पता है कि उनके सिनेमाज में लोगों की भीड़ देखने को नहीं मिलेगी या कम भीड़ देखने को मिलेगी। एंड इसलिए हाउसफुल बोर्ड्स अभी भी Bollywood के सिनेमाज में नजर नहीं आ रहे हैं। इनफैक्ट कुछ लोगों का तो ये सोचना था कि अब क्योंकि ओटीटी प्लेटफॉर्म्स पर फिल्में प्रीमियर होने लगी है इसलिए हाउसफुल बोर्ड्स कभी नजर नहीं आएंगे। ऑफ कोर्स ये गलत बात है, क्योंकि जैसे सिनेमाज में फुटफॉल्स इंक्रीज होंगे फिर हाउसफुल बोर्ड्स नजर आएंगे। And this was just a stop gap arrangement. ऐसा नहीं है कि सालों की आदत इन 9 महीनों की आदत से चेंज हो जाएगी। 9 महीनों की आदत ओटीटी प्लेटफॉर्म्स की है, लेकिन उस आदत के बारे में क्या जो हम सालों से सिनेमा घर में देखते हुए आए हैं, यानी watching films on the big screen. नवंबर 2019 में रिलीज हुई थी bala, और जिस प्रकार से bala के हीरो ayushmann khurrana को उस फिल्म में अपनी मैरिज को टिकाए रखना He was married to Yami Gautam, तो उस मैरिज को टिकाए रखना एक हेयर रेजिंग एक्सपीरियंस था। वैसे ही सिनेमाज एंड फिल्म इंडस्ट्री के लिए ऑडियंस को वापस आकर्षित करना was indeed a hair raising experience in 2020। नवंबर 2019 में ही दो और रीजनेबली सक्सेसफुल फिल्में रिलीज हुई थी, मर जावा एंड कमांडो 3। वेल, 2020 में सिनेमाज, बहुत सारे सिनेमाज एक्चुअली फेल्ट हम तो मर जावा बिकॉज अब जिंदा रहना मुश्किल है। एंड जो टिके रहे, जो डटे रहे, they were like commandos who never give up. Actually 2020 में जो सिनेमाज अभी भी फंक्शनल है, despite not many playing programs, बहुत ज्यादा फिल्में रिलीज नहीं हो रही है, पब्लिक सिनेमा घर में नहीं आ रही है, बहुत कम संख्या में भीड़ दिख रही है, उन सिनेमाज को हम एग्जीबिशन सेक्टर के असली मर्द कहेंगे। जस्ट लाइक 2019 के दिसंबर की फिल्म मर्दानी 2 की हीरोइन रानी मुखर्जी थी, she was no less than a मर्द। दिसंबर 2019 में दो और फिल्में रिलीज हुई थी, पति पत्नी और वो और good news. वेल, 2020 में good news तो तानाजी दी अनसंग वॉरियर के साथ जनवरी 10 2020 में ही खत्म हो गई थी। उसके बाद तो सिर्फ बैड न्यूज आई, good news सुनने को ही नहीं मिली। एंड जब सिनेमाज खुले तब प्रोड्यूसर्स और डिस्ट्रीब्यूटर्स एक तरफ और एग्जीबिटर्स एक तरफ, उनके बीच में जो झगड़े हुए on revenue sharing, on reducing the window of exclusive cinema run and of the VPF virtual print fee, इन बातों को लेकर ऐसे लगा कि प्रोड्यूसर और डिस्ट्रीब्यूटर एक तरफ और एग्जीबिटर्स दूसरी तरफ, ये हस्बैंड और वाइफ की टीम की तरह है, यानी एक दूसरे के बिना रह भी नहीं सकते हैं और एक दूसरे के साथ भी नहीं रह सकते हैं, पति पत्नी और वो इंग्लिश वाला वो डब्ल्यू ओ ई। तो दोस्तों कैसा लगा हमारा ये वीडियो जिसमें हमने 2019 के जुलाई से दिसंबर के महीनों में कौन सी hits, super hits, blockbusters and successful फिल्में रिलीज हुई और उनकी जगह Bollywood को 2020 में क्या देखने को मिला। कमेंट सेक्शन में जाकर अपने कमेंट जरूर पोस्ट कीजिएगा। एंड जैसा मैं हमेशा इन दिनों कहता हूं, stay safe, stay relevant and of course stay tuned.